नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Narayan Sir Classes के इस नए वीडियो में। चैप्टर 13 जीव और समष्टियाँ, इसका भाग दो तक हम लोगों ने पढ़ लिया है और आज हम बताएंगे भाग तीन। भाग दो में हम लोग बात कर रहे थे पर्यावरणीय कारक के बारे में, यानी कि पर्यावरण के घटक क्या है या पर्यावरण के कारक क्या है। तो हमने वहाँ पे बताया कि पर्यावरण के दो कारक हैं, मुख्यतः मेनली दो कारक है, ये बात याद रखनी है क्योंकि यही कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पर्यावरण के कितने घटक हैं या पर्यावरण के कितने कारक हैं। तो मुख्य रूप से दो है, एक भौतिक या अजैविक कारक और दूसरा जैविक कारक। इसे ही हम कह सकते हैं कि भौतिक या अजैविक घटक और दूसरा जैविक घटक, जिसमें हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर दिए थे भौतिक या अजैविक घटक के बारे में। तो वहाँ पर हमने बताया था कि भौतिक या अजैविक घटक भी तीन भागों से मिलकर के बना हुआ है। एक है क्या, तो एक है जलवायु संबंधी कारक, उसके बाद से दूसरा स्थलाकृतिक कारक और तीसरा मृदीय कारक। जलवायु संबंधी कारक के बारे में हमने बताया कि जो कारक जलवायु को प्रभावित करते हैं उसे ही जलवायु संबंधी कारक कहते हैं। इसके अंतर्गत भी बहुत सारी चीज़ें हमने बताया हुआ था, जैसे कि प्रकाश, तापमान, जल वर्षा, वायुमंडलीय आर्द्रता, वायुमंडलीय गैसें और वायु। इसके बारे में हमने पूर्णतः जानकारी भाग दो में दे दिया है। विस्तार से हमने बताया हुआ है प्रकाश के बारे में कि वो किस तरह से जीवों को प्रभावित करता है, उसी प्रकार से तापमान कैसे प्रभावित करता है, जल वर्षा से किस प्रकार से पर्यावरण या जीव प्रभावित होते हैं, जीव, वनस्पति या जंतु प्रभावित होते हैं। इसके बारे में भाग दो में हमने कंप्लीटली जानकारी दे दिया है जलवायु संबंधी कारक के बारे में। और आज हम जो बताएंगे वो है स्थलाकृतिक कारक। इसके भी बारे में हमने थोड़ा बहुत वहाँ पे चर्चा किया था, जिसमें सबसे पहला आता है समुद्र की सतह से ऊंचाई, ये भी पर्यावरण को प्रभावित करता है। दूसरी बात कि पर्वतों तथा घाटियों की दिशा, उसके बाद से ढलान की प्रवणता, ये चीज़ें। उसके बाद से तीसरा आएगा मृदीय कारक, और मृदीय कारक में जो हमें पढ़ना है वो है खनिज पदार्थ, सेकेंड मृदा का जल, थर्ड मृदा की वायु और फोर्थ कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस। इसके बारे में हमें पढ़ना है। उसके बाद से सेकेंड पार्ट आता है पर्यावरणीय कारक का, वो है जैविक कारक।
और जैविक कारक में क्या आते हैं, तो जीव व पौधे यानी कि जंतु और पौधे मिलकर के पर्यावरण का जैविक कारक बनाते हैं। और इसमें जो हमें पढ़ना है वो है जीवाणु, शैवाल, कवक, परजीवी जंतु व पौधे, सहजीवी जीव व पादप और जंतु। इसके बारे में हमें यहाँ पे पढ़ने हैं। तो हमने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था भाग दो से, और भाग दो में हमने बताया था जलवायु संबंधी कारक के बारे में। पूरा एक पार्ट हमने भौतिक या अजैविक कारक का कंप्लीट किया, वो है जलवायु संबंधी कारक। और हमने बताया कि भौतिक या अजैविक कारक मुख्य रूप से तीन भागों में विभाजित है। पहला जलवायु संबंधी कारक, दूसरा स्थलाकृतिक कारक और तीसरा मृदीय कारक। तो यहाँ पर हमने बता दिया है जलवायु संबंधी कारक के बारे में। अब हम पढ़ना प्रारंभ करेंगे स्थलाकृतिक कारक के बारे में। स्थलाकृतिक कारक के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं स्थलाकृतिक कारक क्या है। स्थलाकृतिक कारक भी एक प्रकार का भौतिक या अजैविक घटक है, अजैविक कारक है। अब वह किस तरह से जीवन को प्रभावित करता है, किस तरह से पर्यावरण को प्रभावित करता है, इसके बारे में हमें जानना है। यह जो कारक है जीवों को, वनस्पतियों को कैसे प्रभावित करता है, ये हमें यहाँ पे जानना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन। और सबसे पहले हम जानेंगे किसके बारे में, तो स्थलाकृतिक कारक के बारे में। दूसरा पार्ट अजैविक घटक का, जिसका पहला पार्ट हमने बता दिया है जो है जलवायु संबंधी कारक, इसको हमने भाग दो में बताया है। और आज हम बताएंगे स्थलाकृतिक कारक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन, और इसमें हम सबसे पहले जानेंगे स्थलाकृतिक कारक के बारे में। स्थलाकृतिक कारक दूसरा जो था वो था स्थलाकृतिक चलिए शुरू करते हैं। स्थलाकृतिक कारक है क्या? तो वे कारक जिनका संबंध प्राकृतिक बनावट या प्राकृतिक भूगोल से संबंधित होता है, मतलब कि वे कारक जिसका संबंध प्राकृतिक बनावट या प्राकृतिक भूगोल से संबंधित होता है उसे ही स्थलाकृतिक कारक कहा जाता है। क्या मतलब कि वे कारक जिनका संबंध प्राकृतिक बनावट या प्राकृतिक भूगोल से संबंधित होता है, ये भी कई प्रकार के होते हैं। जैसे सबसे पहले पहला आएगा इसमें समुद्र की सतह से ऊंचाई। फर्स्ट, समुद्र की सतह से ऊंचाई, समुद्र की सतह से ऊंचाई। सबसे फर्स्ट इसमें आ जाता है समुद्र की सतह से ऊंचाई। तो किसी स्थान से हम ऊपर की ओर जाते हैं तो क्या होता है कि वायु के दबाव और तापमान में कमी आती है, लेकिन वायु की गति एवं आर्द्रता में वृद्धि होती है। कोई भी स्थान है, यहाँ से यदि हम ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान में कमी आती है, वायु के दबाव में कमी आती है, लेकिन वायु की गति और उसकी आर्द्रता में वृद्धि होती है। यही कारण है कि जो ऊंचे ऊंचाई पर पर्वत होते हैं, ऊंचे ऊंचे, जैसे कि हिमालय, वर्ष भर हिमाच्छादित होते हैं, मतलब कि बर्फ से ढके होते हैं। यदि हम किसी स्थान से ऊंचाई की ओर जाते हैं तो लगभग 90 मीटर, 90 मीटर हम ऊपर की ओर जाते हैं तो एक फ़ारेनहाइट, एक डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान में वृद्धि हो जाती है। और जितना ऊंचा जाएंगे 90 मीटर ऊंचाई पर एक फ़ारेनहाइट डिग्री की, एक डिग्री फ़ारेनहाइट की क्या हो जाती है तो वृद्धि हो जाती है, एक डिग्री फ़ारेनहाइट की वृद्धि हो जाती है। तो जितने ऊपर जाएंगे तापमान में कमी आएगी। यही कारण है कि हिमालय पर वर्ष भर हिमालय को बर्फ से ढका रहता है। दूसरी बात कि लेह लद्दाख, वहाँ पर वायु के दबाव में कमी है। यदि वहाँ पे हम आग जलाना चाहें तो आग जलाने में समस्या उत्पन्न हो जाती है, आग नहीं जल पाता है क्योंकि ऑक्सीजन वहाँ पे कम है, यानी कि वायु के दबाव में कमी है। तो यदि हम ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान और वायु के दबाव में कमी आती है और वायु की गति और उसकी आर्द्रता में वृद्धि होती है। तो सबसे पहले आप हेडिंग बनाइएगा स्थलाकृतिक कारक, लिखना प्रारंभ कीजिए और हेडिंग बनाइएगा स्थलाकृतिक कारक। और इसमें लिखना है वे कारक जिनका संबंध किसी प्राकृत, प्राकृतिक बनावट या प्राकृतिक भूगोल से संबंधित होता है उसको स्थलाकृतिक कारक कहते हैं। ये कारक निम्नलिखित प्रकार के हो सकते हैं। और पहला हेडिंग बनाना है समुद्र की सतह से ऊंचाई, और इसमें लिखना है किसी स्थान की ऊंचाई के साथ उस जगह का ताप तथा वायु दबाव कम होता जाता है, परंतु वायु की गति तथा आर्द्रता में वृद्धि होती है, होती जाती है।
पर्वतों की ऊंचाई लगभग 90 मीटर बढ़ने पर तापमान में एक डिग्री फ़ारेनहाइट की कमी हो जाती है। एक बात हमने यहाँ पे कर लिया किसके बारे में, तो समुद्र की सतह से ऊंचाई। दूसरा आता है पर्वतों तथा घाटियों की दिशा। सेकेंड स्थलाकृतिक कारक में सेकेंड आता है पर्वतों तथा घाटियों की दिशा। ये भी जीवों को, वनस्पतियों को प्रभावित करता है। कैसे करता है इसके बारे में जानते हैं। तो जो पर्वतों की दिशा है इससे वर्षा, प्रकाश और वायु प्रभावित होते हैं। पर्वतों की दिशा से वर्षा, प्रकाश और वायु प्रभावित होते हैं। जैसे कि ये एक पर्वत है, यहाँ से वायु आ रहा है, तो इस पर्वत से वायु टकराता है तो यह विभिन्न दिशाओं में मुड़ जाता है। इसके साथ ही साथ यह द्रवीभूत हो जाता है। द्रवीभूत इसका मतलब है कि संघनित हो जाता है और बादल का रूप ले लेता है और वही बादल भूमि पर वर्षा के रूप में पड़ता है। जब वर्षा के रूप में पड़ता है तो जलवायु में भिन्नता आती है। अलग-अलग स्थान पे अलग-अलग पर्वतों पर वह वर्षा अलग-अलग रूप से रुकता है और जिससे कि जलवायु में भिन्नता आती है। इस कारण से अलग-अलग पर्वतों पर जो वनस्पतियां होती हैं वो भी प्रभावित होती हैं, वो भी भिन्न-भिन्न प्रकार की होती हैं। जैसे कि हिमालय की कुल्लू घाटी में अपेक्षाकृत बहुत ही सघन वनस्पतियां मिलती हैं और लाहौल घाटी में बहुत ही कम वनस्पतियां मिलती हैं। ये इसका कारण है किसका? पर्वतों तथा घाटियों की दिशा का। पर्वतों और घाटियों की दिशा का ये कारण है। वायु आती है, इससे टकराती है, विभिन्न दिशाओं में मुड़ जाती हैं और संघनित हो जाती हैं, द्रवीभूत हो जाती हैं और बादल का रूप ले लेती हैं और वही बादल वर्षा के रूप में पृथ्वी पर पड़ता है और जिससे कि जलवायु प्रभावित होती है। अलग-अलग पर्वतों पर जो है अलग-अलग प्रकार की वनस्पतियां इससे प्रभावित होती हैं। जैसे कि अभी हमने बताया कुल्लू घाटी, कुल्लू घाटी की वनस्पतियां बहुत ही सघन होती हैं और लाहौल घाटी की जो वनस्पतियां होती हैं बहुत ही कम होती हैं। वो इसी कारण से है, इन घाटियों की दिशाओं में अंतर के ही कारण से है। ठीक है, तो ये भी हमने बता दिया पर्वतों तथा घाटियों की दिशा। इसके बारे में लिखिए, पर्वतों की दिशा से वर्षा, वायु तथा प्रकाश प्रभावित होते हैं। पर्वतों से टकराने के कारण हवाएं विभिन्न दिशाओं में मुड़ जाती हैं तथा टकराने के कारण उनकी आर्द्रता द्रवीभूत होकर बादलों के रूप में आगे बढ़ती है तथा वर्षा के रूप में भूमि पर गिरती है। पर्वतों में विभिन्न ऊंचाइयों पर जलवायु में भिन्नता के कारण वनस्पतियां भी प्रभावित होती हैं। जैसे हिमालय की कुल्लू घाटी में अपेक्षाकृत सघन वनस्पतियां मिलती हैं, परंतु लाहौल घाटी में कम वनस्पतियां मिलती हैं। इनका मुख्य कारण इन घाटियों की दिशाओं में अंतर है। तो इतनी चीज़ें हमने जाना यहाँ पे। समुद्र की सतह से ऊंचाई, इससे भी प्रभावित होता है वातावरण, पर्यावरण। दूसरी बात कि पर्वतों तथा घाटियों की दिशा, इससे भी प्रभावित होता है, वनस्पतियां, जंतु प्रभावित होते हैं। और स्थलाकृतिक कारक में हमने दो बता दिया, अब हम तीसरा जानेंगे, ये जो है ढलान की प्रवणता। चलिए देखते हैं तीसरा, ढलान की प्रवणता। थर्ड, ढलान की प्रवणता, यह भी एक प्रकार का स्थलाकृतिक कारक है जो वनस्पतियों को प्रभावित करता है। यदि पर्वतों की ढलान की प्रवणता है, इसका मतलब क्या कि पर्वतों पर ढलान ज़्यादा है, इस तरह का पर्वत है, यानी कि एकदम सीधा है, तो इस पर यदि वर्षा यहाँ से होती है तो ये वर्षा का जल यहाँ पर आएगा तो बहुत तेज़ी से नीचे की ओर आएगा। वर्षा का जो जल है बहुत तेज़ी से नीचे की ओर आएगा, कहीं पर भी यहाँ पे रुकेगा नहीं। इस पर्वत पर यदि नहीं रुकेगा तो वहाँ पे वनस्पतियाँ होगी नहीं। दूसरी बात कि इस पर जहाँ पे मृदा होगी उस मृदा को भी वो बहा ले जाएगा तेज़ी से। मृदा को भी, मृदा को का भी अपरदन कर रहा है, मृदा को बहा के लेके जा रहा है, तो वह मृदा का अपरदन कर रहा है। दूसरी बात कि कहीं पे रुक नहीं रहा है, तो वहाँ पे जब वर्षा रुकेगा नहीं तो वहाँ पे कोई भी फसल नहीं हो सकती है, किसी प्रकार की भी वनस्पतियाँ वहाँ पे नहीं हो सकती हैं। तो एक यहाँ पर क्या है, तो वर्ष भर यहाँ पे सूखा ही रह जाता है, क्योंकि पानी रुकता नहीं है। वर्षा होने के साथ वो ढलान के कारण, ज़्यादा ढलान है, इस कारण से वह नीचे की ओर गिर आता है। एक तो ये इसका दुष्प्रभाव है ढलान की प्रवणता का। दूसरी बात कि यदि सूर्य का प्रकाश है यहाँ से मिल रहा है एक साइड से, तो एक साइड पर पड़ेगा सूर्य का प्रकाश और दूसरे साइड पे नहीं पड़ेगा। जिस साइड पे पड़ेगा वहाँ पे तो वनस्पतियाँ होंगी, लेकिन जिस साइड पे नहीं पड़ेगा वहाँ पे वनस्पतियाँ नहीं होगी। तो यहाँ पे दो कारण देखने को मिल रहे हैं। एक, सूर्य का विकिरण जो है किसी एक साइड पर ही पड़ रहा है, एक भाग में ही पड़ रहा है, जिस कारण से दूसरे साइड में वनस्पतियां प्रभावित हो रही हैं। इसी प्रकार से ये जो ढलान के कारण वर्षा का जो जल है वो नीचे की ओर डायरेक्ट आ जा रहा है, तो मृदा को अपरदित कर रहा है। दूसरी बात कि कहीं पे रुक नहीं रहा है तो वर्ष भर वहाँ पे सूखा रहेगा और जिस कारण से वहाँ पे वनस्पतियाँ नहीं होगी। तो ये प्रभाव है किसके, ढलान की प्रवणता का। तो हेडिंग बनाइएगा थर्ड, ढलान की प्रवणता, और इसमें लिखना है पर्वतों की ढाल की प्रवणता का प्रभाव सूर्य से प्राप्त विकिरण की मात्रा पर तथा जल प्रवाह के कारण मिट्टी की विशेषताओं पर पड़ता है। सीधे ढलान के कारण जल तेजी से नीचे की तरफ बह जाता है, जिसके कारण ऐसे स्थानों की मिट्टी सूखी रह जाती है। नीचे को बहता हुआ जल मृदा के लिए उपयोगी नहीं होता। इस प्रकार का जल अपने साथ मृदा तथा पोषक तत्वों को बहा ले जाता है। मृदा का अपरदन कम या अधिक होना ढलान की मात्रा पर निर्भर करता है, मतलब कि कैसा ढलान है इस पर निर्भर करता है। इस प्रकार से वहाँ पे क्या किया जाता है कि इसी से बचने के लिए कैसे वहाँ पे खेती किया जाए, यहाँ पे इन स्थानों पर तो सीढ़ीदार खेती की जाती है, मतलब कि इसे तोड़ा जाता है और तोड़ करके सीढ़ी नुमा आवरण बनाया जाता है इस तरह से, और यहाँ पे सीढ़ीदार खेती किया जाता है। ये चीज़ है। अब हम आगे बढ़ेंगे और अगला जानेंगे इसमें का ढलान का अनावरण। फोर्थ नंबर हो जाएगा ढलान का अनावरण, मतलब कि इस ढलान का अनावरण कैसे किया जाए, ढलान का आवरण अनावरण। तो जो पर, पर्वतीय ढाल है, सूर्य और वायु की प्रवाह एक ओर तो खुला रहता है, अभी हमने बताया कि एक ओर तो उसका प्रवाह खुला रहता है, तो जिस ओर खुला रहता है उस ओर वनस्पतियां रहती हैं, भिन्न भिन्न प्रकार की वनस्पतियां उगती हैं, और दूसरी ओर जिधर वायु और प्रकाश कम पड़ता है उधर वनस्पतियां नहीं रहती है। जैसे कि इस साइड में पड़ रहा है इधर वनस्पतियां हैं, और इस साइड में नहीं पड़ रहा है इधर वनस्पतियां नहीं हैं। तो ये चीज़ है, इसे भी लिख लीजिएगा, हेडिंग बनाइएगा ढलान का अनावरण, और इसमें लिखना है जो पर्वतीय ढाल सूर्य और पृथ्वी प्रवाह की ओर खुला रहता है, उस पर उगने वाली वनस्पतियाँ ऐसी ढाल से भिन्न होती है जिस पर सूर्य तथा वायु कम पहुँच पाता है। मतलब कि यहाँ पे, यहाँ की वनस्पतियाँ यहाँ से भिन्न होती हैं, इधर इधर जो है इस ओर वायु और सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँच पा रहा है, इसलिए यहाँ की वनस्पतियाँ से यहाँ की वनस्पतियों वनस्पतियाँ क्या हो जाती हैं, भिन्न हो जाती हैं। तो यहाँ पे एक पार्ट हमने कंप्लीट करवाया जो है स्थलाकृतिक कारक। तो दो हो गया जैविक, दो हो गया भौतिक या अजैविक कारक का, दो पार्ट हमने बता दिया। बताया गया कि भौतिक या अजैविक कारक को तीन भागों में बांटा गया। पहला जलवायु संबंधी कारक, इसको हमने भाग दो में बताया, और यहाँ पे हमने अभी बताया किसके बारे में, तो स्थलाकृतिक कारक के बारे में। थर्ड जाना जाए मृदीय कारक के बारे में, मृदीय कारक के बारे में चलिए देख लेते हैं। मृदीय कारक तीसरा आ जाएगा क्या चीज, तो मृदीय कारक। तो मृदीय कारक है क्या, तो सभी स्थलीय पौधे जल और खनिज मृदा से ही प्राप्त करते हैं। भोजन बनाने के लिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए पौधों को जल चाहिए और जल पौधे मृदा से ही प्राप्त करते हैं। और मृदा में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीव भी पौधों के जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। मतलब कि मृदा में जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये भी पौधों के जीवन पर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। अब ये मृदा बनती कैसे है इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले मृदा किस प्रकार से बनती है, तो पृथ्वी की चट्टानों के अपक्षय से यानी कि टूटने फूटने से मृदा का निर्माण होता है, यानी कि मृदा की ऊपरी परत का निर्माण होता है। क्या मतलब कि पृथ्वी की चट्टानों के अपक्षय से बनने वाली ऊपरी परत को मृदा कहा जाता है। अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि मृदा बनती कैसे है। तो पृथ्वी की जो चट्टानें हैं उसके टूटने फूटने से उसके ऊपर एक परत बन जाती है और उसे ही बोला जाता है मृदा। यानी कि मृदा का निर्माण चट्टानों के अपक्षय से होता है, यानी कि चट्टानें अपक्षय होती हैं, टूटती हैं, फूटती है, और जिससे कि उसके ऊपर ही एक परत बनता है और उसे ही बोला जाता है मृदा। अब बात किया जाए कि मृदा के मुख्य अवयव क्या है, तो मृदा के मुख्य अवयव में आ जाता है खनिज लवण, कार्बनिक पदार्थ, मृदा जल और ह्यूमस, मृदा वायु, मृदा जीव। मतलब कि ये जो भी मृदा में पाए जाए वो सब क्या है, मृदा के मुख्य अवयव है। जैसे कि खनिज लवण, कार्बनिक पदार्थ, मृदा जल, ह्यूमस, मृदा वायु, मृदा जीव, ये सभी क्या है, तो मृदा के अवयव है, ये मृदा में पाए जाते हैं। अब मृदा के आधार पर जीवों को वर्गीकृत किया गया है। मृदा में जो पौधे होते हैं वो पौधे मृदा से ही जल व खनिज लेते हैं और पौधे उत्पादक हैं, मेन उत्पादक हैं, वही भोजन का निर्माण करता है जिससे कि पूरा सृष्टि चलता है, यानी कि सभी जीवों को भोजन मिल पाता है। तो मृदीय कारक एक मुख्य कारक है जीवों को प्रभावित करने के लिए, वनस्पतियों को प्रभावित करने के लिए। मृदा के आधार पर इन जीवों को या पौधों को निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। वनस्पतियों को, पौधों को कई भागों में बांटा गया है, यानी कि मृदा के आधार पर, मृदा के आधार पर पौधों को निम्न भागों में बांटा गया है, निम्न भागों में बांटा गया है। इनको पौधों को कई भागों में बांटा गया है। सबसे पहले क्या है, तो अम्लोद्भिद, अम्लोद्भिद, समझिए अम्लोद्भिद क्या है, तो जो पौधे अम्लीय मृदा में उगते हैं उन पौधों को बोला जाता है अम्लोद्भिद। यानी कि वे पौधे, वे पौधे जो अम्लीय मृदा में उगते हैं, अम्लीय मृदा में उगते हैं, उसे बोला जाता है अम्लोद्भिद। उसके बाद से दूसरा आता है क्या चीज, तो लवण मृदोद्भिद, दूसरा सेकंड लवण मृदोद्भिद। ये क्या है, तो वे पौधे जो लवणीय मृदा में, लवणीय मृदा में उगते हैं, जो पौधे लवणीय मृदा में उगते हैं उसे बोला जाता है लवणोद्भिद।
उसके बाद से क्या बोला जाता है? लवण मृदोद्भिद बोला जाता है, जो पौधे लवणीय मृदा में, यानी कि मृदा कई प्रकार की होती हैं, उसमें विभिन्न प्रकार के खनिज होते हैं और अलग-अलग खनिजों पर अलग-अलग मृदा उगती हैं और उसी का नाम है। मतलब क्या कि मृदा के आधार पर पौधों को यहाँ पे वर्गीकृत किया गया है। तो सबसे पहले अम्लोद्भिद, और इसमें क्या है कि तो वे पौधे जो अम्लीय मृदा में उगते हैं वो अम्लोद्भिद कहलाते हैं। जो पौधे लवणीय मृदा में उगते हैं वे लवणोद्भिद कहलाते हैं। उसके बाद से आता है बालुकोद्भिद। थर्ड बालुकोद्भिद, ये क्या है? तो वे पौधे जो बालू में उगते हैं। उसे बोला जाता है बालुकोद्भिद। उसके बाद से और भी है, जैसे कि शैलोद्भिद। शैलोद्भिद ये क्या है? तो वे पौधे जो चट्टानों पर उगते हैं, चट्टानों पर उगते हैं। मतलब क्या, जो पौधे चट्टानों पर उगते हैं वे कहलाते हैं शैलोद्भिद। चट्टानों की सतह पर उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? शैलोद्भिद बोलते हैं। आगे आता है क्या चीज? तो दरारोद्भिद। दरारोद्भिद तो ऐसे पौधे जो चट्टानों की दरारों में उगते हैं, कहाँ पे? तो चट्टानों की दरारों में उगने वाले पौधे कहलाते हैं क्या चीज? तो दरारोद्भिद। तो यहाँ पे जो पौधे अम्ल में उगते हैं, अम्लीय मृदा में, उसे बोला जाता है अम्लोद्भिद। जो वनस्पतियां लवणीय मृदा में उगती हैं उसे बोला जाता है लवणोद्भिद। जो वनस्पतियां बालू में उगते हैं उसे बोला जाता है बालुकोद्भिद। और जो वनस्पतियां चट्टानों पर उगते हैं उसे बोला जाता है क्या चीज़? तो शैलोद्भिद। और जो वनस्पतियां चट्टानों की दरारों में उगते हैं उसे कहा जाता है दरारोद्भिद। तो ये विशेषताएं हैं किसका? तो मृदीय कारक का।
और मृदा का होना ऊपर अनिवार्य है। यदि मृदा है तभी पौधे हैं और पौधे हैं तभी अन्य जीव जंतु हैं। सभी जीवों को पौधों से ही भोजन प्राप्त होता है। तो पौधे ही उत्पादक हैं और पौधों को प्रभावित करता है मृदीय कारक। अब आगे हम जानेंगे मृदा गठन का। मृदा का गठन कैसे होता है, इसके बारे में हम जानेंगे। चलिए देख लेते हैं मृदा का गठन। मृदा का गठन, मृदा का गठन कैसे होता है इसके बारे में सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे मृदा की वायु के बारे में। फर्स्ट, मृदा की वायु, समझिए मृदा की वायु। तो मृदा में वायु की जो मात्रा है और उसका वितरण मृदा के कणों के आकार पर निर्भर करता है। मृदा के कणों का आकार जितना बड़ा होगा वायु उसमें उतनी ही अधिक होगी, वायु की मात्रा उतनी ही अधिक होगी, और कण जितने छोटे होंगे उसमें वायु की मात्रा उतनी ही कम होगी। जैसे देखिए, ये है बड़ा कण, ये है बड़ा कण मृदा के, इसमें ये वाला जो एरिया है वो रिक्त है। इसे आपने पढ़ा होगा सॉलिड स्टेट में इन कणों के बारे में कि जितना बड़ा कण होगा, जितना बड़ा कण होगा उतनी ही अधिक उसमें स्पेस होगा और उतनी ही अधिक उसमें वायु भरी रहेगी मृदा की दृष्टि से। जितना छोटा कण होंगे, जितना छोटा कण होंगे उसमें जो स्पेस होगा, उसमें जो स्पेस होगा उतना ही कम होगा और उसमें उतना ही कम मृदा भरी होगी, उसमें उतना ही कम वायु भरी होगी। तो वही बात है कि मृदा के कण जितने बड़े होंगे उसमें वायु उतनी ही अधिक मात्रा में होगी। परंतु मृदा के कण छोटे होने पर क्या हो जाता है कि उसमें वायु की मात्रा कम हो जाती है।
मृदा की वायु में आप दो बातें याद रखिए। एक बात क्या है कि मृदा का कण जितना बड़ा उसमें वायु की मात्रा उतनी ही अधिक, और जिस मृदा में कण जितना छोटा उसमें वायु की मात्रा उतनी ही कम। दूसरी बात कि मृदा में जो ऑक्सीजन है उसकी मात्रा, ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल की ऑक्सीजन से कम होता है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसकी मात्रा वायुमंडल की मात्रा से अधिक होता है। वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है इससे इसकी मात्रा जो है अधिक होती है। ये बात याद रखनी है। तो यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसकी मात्रा मृदा में अधिक है, तो पौधे श्वसन के लिए ये आवश्यक है कि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से ग्रहण कर लेते हैं। वायु की कमी होने पर पौधों का विकास रुक जाता है, यानी कि जब मृदा में वायु की कमी हो जाती है तो पौधों का विकास रुक जाता है। तो ये बात है मृदा की वायु के बारे में, यानी कि जितने जिस मृदा में जित कण जितने बड़े होंगे उसमें वायु उतनी अधिक मात्रा में होगी, और जिस मृदा के कण जितने छोटे होंगे उसमें वायु उतनी ही कम मात्रा में होगी। और वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है उससे अधिक कार्बन डाइऑक्साइड मृदा में है, और वायुमंडल में जितने ऑक्सीजन है उससे कम ऑक्सीजन कहाँ पे है, तो मृदा की वायु में है। ये बातें याद रखनी है। अब हेडिंग बना लीजिएगा, ये थर्ड मृदीय कारक, और इसमें लिखना है सभी स्थलीय पौधे जल तथा खनिज लवणों को मृदा से ही प्राप्त करते हैं। मृदा में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीव भी पौधों के जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। पृथ्वी की चट्टानों के अपक्षय से बनने वाली उसकी ऊपरी परत को मृदा कहते हैं। मृदा के मुख्य अवयव इस प्रकार से हैं: खनिज लवण, कार्बनिक पदार्थ, मृदा जल, ह्यूमस, मृदा वायु तथा मृदा जीव। उसके बाद से मृदा के आधार पर पौधों को निम्न प्रकार में वर्गीकृत किया गया है, और वही चीज़ हमने बताया जो लिख लीजिएगा। फर्स्ट उद्भिद, यानी कि ये पौधे अम्लीय मृदा में पाए जाते हैं। सेकंड लवण मृदोद्भिद, इसमें लिखना है ये पौधे लवणीय मृदा में पाए जाते हैं। थर्ड बालुकोद्भिद, ये पौधे बालू में उगते हैं।
उसके बाद से फोर्थ शैलोद्भिद, ये पौधे चट्टानों की सतह पर पाए जाते हैं, उगते हैं। उसके बाद से फिफ्थ हो जाएगा दरारोद्भिद, इसमें लिखना है कि चट्टानों के दरारों में ये पौधे मिलते हैं। उसके बाद से हेडिंग बनाना है मृदा का गठन। इसमें सबसे पहले लिखना है क्या चीज़, तो मृदा की वायु। इसमें लिखिएगा मृदा की वायु की मात्रा तथा वितरण मृदा के कणों की अमाप पर निर्भर करता है। जिस मृदा के कण बड़े होते हैं उनमें वायु की अधिक मात्रा होती है, परंतु मृदा में कण छोटे होने पर रंध्रावकाश कम हो जाता है, जिससे वायु की मात्रा कम हो जाती है। वायुमंडल की वायु की अपेक्षा मृदा वायु में CO2 की मात्रा अधिक तथा O2 की मात्रा कम होती है। मृदा में ऑक्सीजन जड़ों के श्वसन के लिए आवश्यक है। वायु की कमी होने पर जड़ों का वृद्धि और विकास रुक जाता है। ये बात है यहाँ पे। अब सेकेंड लिखना है खनिज पदार्थ। इसी में का जो सेकेंड आ जाएगा वो है खनिज पदार्थ। खनिज पदार्थ, चलिए जानिए इस खनिज पदार्थ के बारे में। तो जो मृदा में रेत है, चिकनी मिट्टी है, क्ले है, ये सब खनिज पदार्थ बनाते हैं। रेत, चिकनी मिट्टी, क्ले, ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं, तो खनिज पदार्थ बनाते हैं। ठीक, अब थर्ड जानेंगे मृदा का जल। ये हो गया खनिज पदार्थ हो गया, मृदा की वायु हो गया। अब इसमें थर्ड जाना जाएगा क्या चीज़, तो मृदा जल। थर्ड मृदा जल समझ लेते हैं मृदा जल के बारे में। तो मृदा में जल की मात्रा पौधों के लिए अति महत्वपूर्ण है। यदि मृदा में जल की मात्रा होती है तो पौधे जल ग्रहण कर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। और मृदा के जिस जल का पौधे अवशोषण करते हैं, जिस जल का उपयोग करते हैं पौधे, मृदा की जिस जल का उपयोग करते हैं उसे बोला जाता है केशिका जल, यानी कि कैपिलरी वाटर। ये बात याद रखना है कि पौधे मृदा के जिस जल का उपयोग करते हैं उसे बोला जाता है कैपिलरी वाटर, यानी कि केशिका जल, कैपिलरी वाटर।
ये बात याद रखना है, ये बार-बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि पौधे मृदा के किस जल का उपयोग करते हैं। तो पौधे सिर्फ मृदा के केशिका जल का ही उपयोग करते हैं, कैपिलरी वाटर का ही उपयोग करते हैं। ये बात हमेशा याद रखनी है। अब हम जानेंगे मृदा की रासायनिक प्रकृति। मृदा की रासायनिक प्रकृति, ये चीज तो समझिए मृदा में क्या-क्या चीज है। तो मृदा में अम्ल है, क्षार है, खनिज लवण है, जो पौधों के वृद्धि और विकास पर सीधा प्रभाव डालता है। इसके द्वारा, इन खनिजों के द्वारा पौधों का वृद्धि और विकास पर सीधा प्रभाव पड़ता है। क्या है? तो मृदा में अम्ल, क्षार, खनिज लवण, ये सारी चीजें पौधों की वृद्धि व विकास को प्रभावित करते हैं। कैल्शियम, पोटेशियम, सल्फर, फास्फोरस, ये रासायनिक तत्व पौधों के लिए अति आवश्यक है, बहुत ही आवश्यक है उनकी वृद्धि और विकास के लिए। तो ये है क्या चीज़? तो मृदा की रासायनिक प्रकृति। तो हेडिंग बनाइएगा तीसरा, मृदा जल। इसमें लिखना है मृदा में जल की मात्रा पौधों के लिए अति महत्वपूर्ण होती है। पौधे सिर्फ केशिका जल को ही अवशोषित करते हैं। फिर हेडिंग बनाना है ये मृदा की रासायनिक प्रकृति। इसमें लिखना है मृदा के अम्ल, क्षार तथा खनिज लवण का पौधों की वृद्धि एवं विकास पर सीधा प्रभाव पड़ता है। Calcium, potassium, sulphur, phosphorus, calcium, potassium, sulphur, phosphorus आदि रासायनिक तत्व पौधों के लिए अति आवश्यक होते हैं। आगे अब हम जानेंगे कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस के बारे में। अगला आ जाएगा, ये मृदा का गठन हो गया। अब हम अगला जानेंगे कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस के बारे में। ये चीजें हम यहाँ पे मिटाते हैं। कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस, समझिए ये मेन है। कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस।
ये है क्या? कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस। तो जीवों की मृत्यु के बाद कार्बनिक पदार्थों का अपघटन होता है, मतलब कि जीव कार्बनिक पदार्थ से बने हुए हैं और उसकी मृत्यु के बाद उनका अपघटन होता है, मतलब कि कार्बन से अकार्बनिक पदार्थ में परिवर्तन होता है। जो ताजे मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं उसे बोला जाता है लीटर। ताजे मृत कार्बनिक पदार्थ को कहा जाता है लीटर। और इनके नीचे पिछली ऋतु का आंशिक रूप से अपघटित कार्बनिक पदार्थ मिलता है। मतलब कि यहाँ पर लीटर है, ये एक परत है सबसे ऊपर, यहाँ पर क्या है, लीटर है। लीटर का मतलब है कि जो ताजे मृत कार्बनिक पदार्थ है इसे लीटर बोला जाए। लेकिन इसके नीचे वाली जो परत है वो एक ही ऋतु की है, यानी कि पिछली ऋतु की है, ये पिछली ऋतु का, इसमें भी वही कार्बनिक पदार्थ होंगे अपघटित हुए, जो कि आंशिक रूप से अपघटित ये होते हैं, ये पूर्ण रूप से अपघटित नहीं होते, ये अभी अपघटित नहीं है तो इसे लीटर बोलते हैं। जो आंशिक रूप से अपघटित है इसे नीचे वाला परत पिछली ऋतु वाले, ऋतु वाले ये आंशिक रूप से अपघटित है, आंशिक रूप से अपघटित। और जो आंशिक रूप से अपघटित है उसे बोला जाता है क्या चीज, तो अलेपन, यानी कि डफ, अलेपन, डफ। जो आंशिक रूप से अपघटित है मतलब कि लीटर के नीचे जो ताजे है मृत कार्बनिक पदार्थ उसे बोला जाता है लीटर। उसके नीचे वाले जो पार्ट है जो कि आंशिक रूप से अपघटित है, पिछले ऋतु वाले आंशिक रूप से अपघटित कार्बनिक पदार्थ हैं, इसे कहा जाता है अलेपन। और सूक्ष्म जीवों द्वारा इनको गहरे रंग के महीन रवाहीन कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित कर दिया जाता है। जो सूक्ष्म जीव होते हैं इसको क्या करते हैं कि गहरे रंग के महीन व रवाहीन कार्बनिक पदार्थों में अपघटित कर दिया जाता है, परिवर्तित कर दिया जाता है। और इसी को बोला जाता है ह्यूमस। इसी को बोला जाता है क्या चीज़, तो ह्यूमस। मतलब कि ताजे मृत कार्बनिक पदार्थ को लीटर कहते हैं। उसके नीचे वाला जो परत है पिछली ऋतु वाले वो आंशिक रूप से अपघटित होते हैं। सूक्ष्म जीव क्या करते हैं कि इनको गहरे रंग के महीन रवाहीन कार्बनिक पदार्थों में क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं, परिवर्तित कर देते हैं, और उसी को बोला जाता है ह्यूमस।
सूक्ष्म जीवों की सक्रियता के कारण इन कार्बनिक पदार्थों को खनिजों में बदल दिया जाता है, मतलब कि अकार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित कर दिया जाता है, और इसी क्रिया को बोला जाता है खनिजीकरण। खनिजीकरण इसी क्रिया को कहा जाता है क्या चीज, तो खनिजीकरण। इतनी बात है। अब ह्यूमस से लाभ होते हैं, क्या-क्या लाभ होते हैं ह्यूमस से? तो जो ह्यूमस से लाभ होते हैं वो पहला, यह मृदा को अधिक उपजाऊ बनाता है। दूसरी बात कि इससे मृदा की जल धारक क्षमता बढ़ती है और जल अनिवार्य भी है, तो ये मृदा को अधिक उपजाऊ बनाते हैं और इससे मृदा की जल धारक क्षमता बढ़ती है। अब यही बात हम लिखेंगे, तो हेडिंग बनाइएगा ये कार्बनिक पदार्थ तथा ह्यूमस, और इसमें लिखना प्रारंभ कीजिए। जीवों की मृत्यु के बाद कार्बनिक पदार्थों का अपघटन होता है। ताजे मृत कार्बनिक पदार्थ लीटर कहलाते हैं। इसके निचले नीचे पिछली ऋतु का आंशिक रूप से अपघटित कार्बनिक पदार्थ मिलता है, जिसे आलेपन कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? आलेपन कहते हैं, जिसे आलेपन कहते हैं, यानी कि डफ कहते हैं। सूक्ष्म जीवों द्वारा इनको गहरे रंग के महीन रवाहीन कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित कर दिया जाता है। इनको ह्यूमस कहा जाता है। सूक्ष्म जीवों की सक्रियता के कारण कार्बनिक पदार्थों को खनिज पदार्थों में बदल दिया जाता है, इसको खनिजीकरण कहते हैं। ह्यूमस से हमें निम्न लाभ मिलते हैं। पहला, यह मृदा को उपजाऊ बनाता है, अधिक उपजाऊ बनाता है। दूसरा, इसमें मृदा की जल धारक क्षमता बढ़ती है। अब हम आगे जानेंगे मृदा का तापमान के बारे में। मृदा का तापमान, चलिए देख लेते हैं मृदा का तापमान क्या है। सबसे पहले ये मिटाते हैं और जाना जाए मृदा का तापमान। थर्ड, मृदा का तापमान बहुत ही जरूरी है। मृदा का तापमान, एक अनुकूल तापमान में जो बीज होता है पौधों का, वह अंकुरित होता है। यदि तापमान अनुकूल नहीं है, उचित तापमान नहीं है, तो उसका बीज अंकुरित नहीं होगा। तो तापमान का पौधों की विभिन्न क्रियाओं पर विभिन्न प्रभाव पड़ता है। ये प्रभाव क्या-क्या है? तो ये प्रभाव है जैसे कि भूमि में सूक्ष्म जीवों की सक्रियता, यदि तापमान अनुकूल है तो सूक्ष्म जीव सक्रिय रहेंगे। दूसरी बात कि भूमि में रोग पैदा करने वाले जीवाणुओं की सक्रियता, ये भी तापमान द्वारा प्रभावित होते हैं। उसके बाद से बीजों का अंकुरण, फिर जड़ों की वृद्धि व विकास भी तापमान द्वारा निर्धारित होती है। उसके बाद से जड़ द्वारा जल अवशोषण की क्षमता तापमान द्वारा ही निर्धारित होती है। दूसरी बात, भूमिगत तनों की वृद्धि, विकास व उपापचयी क्रियाएं, ये सारी चीजें तापमान द्वारा प्रभावित होती हैं। तो हेडिंग बना लेना है मृदा का तापमान और इसमें लिखना है मृदा के तापमान का प्रभाव पौधों की विभिन्न क्रियाओं पर पड़ता है। ये प्रभाव निम्नलिखित है। पहला, भूमि में सूक्ष्म जीव की सक्रियता, सूक्ष्म जीवों की सक्रियता। सेकंड, भूमि में रोग पैदा करने वाले बीजाणुओं की सक्रियता। थर्ड, बीजों का अंकुरण। चौथा, जड़ों की वृद्धि एवं विकास। पांचवा, जड़ों द्वारा जल का अवशोषण। छठा, भूमिगत तनों की वृद्धि व विकास व उपापचयी सक्रियता। ये हुआ। अब मृदा के जीव के बारे में थोड़ी सी बातें करते हैं। मृदा के जीव, ये सारा क्रम से है। मृदीय कारक में जो जो आते हैं सब हम क्रम से यहाँ पे बताते चल रहे हैं, जैसा कि हमने शुरू में भी किया था। तो मृदा जीव ये क्या क्या है? तो मृदा में जो भी जीव पाए जाते हैं उसको मृदा जीव कहते हैं और इसके द्वारा वनस्पतियां प्रभावित होती हैं। जैसे कि मृदा में कवक, जीवाणु, निमेटोड, दीमक, केचुए, मोलस्क, आर्थ्रोपोडा के जीव, अनेक प्रकार के जीवाणु मिलते हैं। और ये जीव सूक्ष्म कार्बनिक पदार्थ और ये जो मिलने वाले सूक्ष्म जीव है मृदा में मिलने वाले जो मृदा में सूक्ष्म जीव है कार्बनिक पदार्थों का अपघटन कर देते हैं, जिससे कि मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। दूसरी बात, मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। उसके बाद से कुछ अति विशेष प्रकार के नीले हरे शैवाल और जीवाणु होते हैं जो वायुमंडल के स्वतंत्र नाइट्रोजन का फिक्सीकरण करते हैं, यानी कि उसे नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तित कर देते हैं। इससे मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। यानी कि ये क्या करते हैं, मृदा की उर्वरा शक्ति को बढ़ाने का काम करते हैं। राइजोबियम जीवाणु एक है जो फलीदार पौधों की जड़ों में पाया जाता है, जैसे कि मटर, चना, इनके जड़ों में ये पाया जाता है, मटर में अधिकांशतः, और वहाँ पे यह नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, जिससे कि उन पौधों को नाइट्रोजन प्राप्त हो जाता है। तो ये विशेषता है मृदा के जीवों की। ठीक, तो हेडिंग बना लीजिएगा मृदा के जीव, और इसमें लिखना है मृदा में कवक, शैवाल, निमेटोड, दीमक, केचुए, मोलस्क, आर्थ्रोपोड आदि जीव जंतु तथा अनेक प्रकार के जीव बीजाणु मिलते हैं। मृदा में मिलने वाले सूक्ष्म जीवों द्वारा कार्बनिक पदार्थों का अपघटन होता है, जिससे मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ती है। कुछ अति विशेष प्रकार के नीले हरे शैवाल तथा जीवाणु वायुमंडल के स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिकीकरण द्वारा परिवर्तित करके मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ाते हैं। राइजोबियम जीवाणु फलीदार पौधों की जड़ों में मिलने वाला ग्रंथियों में रहते हैं, मिलने वाली ग्रंथियों में रहते हैं तथा नाइट्रोजन को स्थिर करने का कार्य करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पार्ट कंप्लीट कर लिया। पर्यावरण के कारक में, पर्यावरण के कारक में जो था भौतिक एवं अजैविक कारक, इसको भी तीन भागों में बांटा गया। पहला जलवायु संबंधी कारक, उसके बाद से दूसरा स्थलाकृतिक कारक और तीसरा जो है वो क्या है तो मृदीय कारक। ये तीनों हमने बता दिया। अगले पार्ट में हम बताएंगे जैविक कारक के बारे में। तो अगले पार्ट में हम जैविक कारक के बारे में बताएंगे। तो इस पार्ट में हम इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए यदि आपको समझ में आता है तो आप ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइए। दूसरी बात कि यहाँ पे आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड हो जाएंगे आपके एग्ज़ाम से पहले। और यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दूसरी बात, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपको यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहिए Narayan Sir Classes के साथ।